फिगर 5.11 पे ध्यान से देखना है। A mass 4 kilogram rest on horizontal plane. ये तो दिख रहा है इंक्लाइन प्लेन, लेकिन ये पहले हॉरिजॉन्टल था, पहले ये प्लेन ऐसा था, लेकिन धीरे धीरे इसको किसी ने पकड़कर ऐसे उठाया, किसी ने इसको पहले हॉरिजॉन्टल था, सोया हुआ था, इसको वही पकड़ के ऐसे ऊपर उठा दिया और इसके ऊपर कुछ रखा हुआ था 4 किलोग्राम का, और इसको यहाँ से पकड़ के कोई ऊपर की तरफ उठा दिया प्लेन को। The plane is gradually inclined until at an angle 15 degree, 15 degree तक इंक्लाइन है, 15 डिग्री तक। The mass just begins to slide. तो जस्ट बिगिंस टू स्लाइड का मतलब होता है कि वो स्लाइड अभी नहीं किया है, उससे थोड़ा भी ज़्यादा लगाएंगे तो कर देगा, लेकिन पढ़ने से लग रहा है कि जस्ट बिगिन टू स्लाइड में स्लाइड शुरू हो गया। तो स्लाइडिंग स्टार्ट होने के लिए क्या चाहिए कि जितना, जितना इस पर फ्रिक्शन लग रहा है उतना फोर्स इधर लग गया होगा, एक्चुअली उससे थोड़ा ज़्यादा लग गया होगा, तब स्लाइडिंग स्टार्ट होगा। लेकिन वो थोड़ा ज़्यादा को लिखने की ज़रूरत नहीं रहती है। जैसे इधर 40 फोर्स है मैक्सिमम, तो ये भी अगर 40 हो जाएगा तब तो नहीं चलेगा, इसको चालीस point zero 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 ऐसे ऐसे कर करके थोड़ा होना पड़ेगा 1। लेकिन न्यूमेरिकल सॉल्व करते समय तो 40 ही लिखेंगे ना, तो इसलिए इधर भी 40 और इधर भी 40 लिख, लिखने को बोला जाता है कि जस्ट बिगिंस टू स्लाइड, लेकिन एक्चुअली इधर 40 से थोड़ा ज़्यादा होता है। लेकिन इक्वेशन लिखते समय हम उसको भी क्या लिख देंगे, इक्वल लिख देंगे, 40 के इक्वल। ओके, तो <clears throat> ये पूछ रहा है इसमें अननोन क्या है, what is the coefficient of friction between block and surface. तो इस ब्लॉक को कौन मूव करा रहा है नीचे, ग्रेविटेशन का एक ग्रेविटेशनल फोर्स जो है इस पर उसका एक कंपोनेंट कर रहा है, एम जी नीचे तो उसका इधर component M G cos theta. ये थीटा क्यों हो गया, क्योंकि ये थीटा था तो ये 90 था, तो ये था 90 माइनस थीटा, तो ये क्या हो गया थीटा, क्योंकि ये 90 था इंक्लाइन प्लेन पे नॉर्मल और अलॉन्ग इंक्लाइन प्लेन ये क्या है परपेंडिकुलर आपस में। तो ये पता चल गया होगा आपको कि इंक्लाइन प्लेन अगर थीटा एंगल बनाया है तो ये भी एंगल क्या है थीटा, और ये एम जी तो इधर एम जी कॉस थीटा और इधर की तरफ एम जी साइन थीटा, क्योंकि ये बेस है। अब M G sine theta driving force है, ये इसको नीचे गिराने वाला है, उसको चाहे ये एम जी साइन थीटा चाहेगा कि ये नीचे स्लाइड होके आ जाए, लेकिन इसको रोकेगा कौन स्लाइड होने से, यहाँ फ्रिक्शन। फ्रिक्शन बोलेगा कि जाने नहीं देंगे तुमको नीचे। तो फ्रिक्शन का वैल्यू होता है म्यू इंटू नॉर्मल रिएक्शन। तो म्यू और यहाँ पे नॉर्मल रिएक्शन क्या है, नॉर्मल रिएक्शन होता है ये सरफेस है ना, सरफेस उस पर परपेंडिकुलर डायरेक्शन में लगने वाला फोर्स नॉर्मल रिएक्शन होता है, तो वो एम जी कॉस थीटा के इक्वल है। नॉर्मल रिएक्शन कौन लगा रहा है, ये सरफेस लगा रहा है, ये इंक्लाइन प्लेन, और एम जी कॉस थीटा कौन लगा रहा है, अर्थ, अर्थ एम जी लगा रही थी, उसका कंपोनेंट है ये।
तो चूंकि ये ऊपर हवा में उड़ नहीं रहा है और ये वेज जो है, इस ट्रायंगल को वेज बोलते हैं, इसके अंदर घुस नहीं रहा है ये, यानी ये रेस्ट में है। तो यानी अपवर्ड फोर्स इधर का फोर्स बराबर इधर का force, that means normal reaction he M G cos theta है। तो म्यू फ्रिक्शन का वैल्यू क्या लिखेंगे, mu times normal reaction M G cos theta, इतना फ्रिक्शन है। अब इसको ये क्या है, अपोजिंग फोर्स है, इसको स्लाइड करने से बचाएगा, स्लाइड करने से इसको बचाएगा ये, ठीक है। तो ये ड्राइविंग फोर्स है और ये अपोजिंग फोर्स है, तो दोनों इक्वल हो जाना, हो जाना चाहिए to just begin to slide. तो M G sine theta will be equal to mu M G cos theta, right. तो इसमें एम जी से एम जी कैंसिल हो गया, तो म्यू का वैल्यू क्या आ गया, ये कॉस इधर आ जाएगा तो टेन थीटा, म्यू बराबर आ गया टेन थीटा। तो टेन थीटा का वैल्यू 15 डिग्री है, तो म्यू इक्वल टू हो जाएगा टेन फिफ्टीन डिग्री। यही आंसर हो गया इसका।